गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हम अपने लास्ट वीडियो में हमने कबीर के जीवन परिचय के बारे में जाना था, कबीर की साखियाँ, जो कि है आपके सामने शिक्षा देने वाली साखियाँ, और हम यह दो पढ़ चुके थे। इसके बाद नेक्स्ट हम अब स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है, माला तो कर में फिरे, जी भी फिरे मुख माही, मनुआ तो दहु दिसी फिरे, यह तो सुमिरन नाही। इसमें कबीर जी कहते हैं कि माला जिससे हम जप करते हैं, सुमिरन करते हैं भगवान का, वो हाथ में फिरती है, हम हाथ में उसके मन के गिनते रहते हैं। जीभ फिरे मुख माही, और हम अपनी जीभ से सुमिरन जब जाप करते हैं भगवान का तो मुंह में बोलते रहते हैं, भगवान का नाम लेते रहते हैं। मनुआ तो दहु दिसी फिरे, लेकिन जो हमारा मन है वह तो दसों दिशाओं में, दहु का मतलब होता है दस, दिशी मतलब दिशाएं, जो टोटल कुल दस दिशाएं हैं। हमारा मन अगर चारों दिशाओं में घूम रहा है, प्रभु की भक्ति में लीन नहीं है हमारा मन, तो यह तो सुमिरन नहीं, तो यह भगवान का सुमिरन करना नहीं कहा जा सकता। यानी कि माला का काम है हाथ में फिरना, यानी हाथ में वो फिरे जा रही है, हमारी उंगलियां उसको लगातार चलाई जा रही है, जीभ में भगवान का जाप कर रहे हैं, जीभ हमारी भगवान का नाम ले रही है, लेकिन जो हमारा मन है अगर वह स्थिर नहीं है, एक जगह टिका नहीं है, प्रभु की भक्ति में लीन नहीं है, तो हम भगवान को प्राप्त नहीं कर सकते, परमात्मा की प्राप्ति भक्ति नहीं प्राप्त कर सकते, तो इसको सुमिरन हम नहीं कह सकते। नेक्स्ट है, कबीर घास ने निंदिए जो पाऊं तली होय, उड़ी पड़े जब आँखी में खरी दुहेली होय। इसमें कबीर जी कह रहे हैं कि हे कि हे मनुष्य, घास न निंदा, कभी भी उस घास की निंदा मत करना, यानी उस घास को नीचा मत समझना, कम मत समझना, जो पाँव तली होई, जो तुम्हारे पैर के नीचे होती है, जो तुम्हारे पैर के नीचे जो घास होती है उसको कभी भी कम मत आंकना, कभी कम मत समझना, यह काफ़ी बड़ी चीज़ है। उड़ी पड़ी जब आंखें, इतना सा जब घास का तिनका, छोटे से छोटा घास का तिनका जब आंख में गिर जाता है तो खरी दुहेली हो, तो काफ़ी परेशानी होती है, काफ़ी प्रॉब्लम आ जाती है, हम इतने परेशान हो जाते हैं क्योंकि वो आंख के अंदर चुभने लग जाती है। तो जब घास का इतना छोटा सा तिनका हमें आंख, हमारी आंख के अंदर जाकर इतना नुकसान पहुंचा सकता है, तो कोई भी छोटी चीज़ कुछ भी कर सकती है। इसलिए कबीर ने इस दोहे के माध्यम से कहा है कि किसी भी छोटी भी चीज़ को कम नहीं समझना चाहिए।
जग में बैरी कोई नहीं, जो मन शीतल होए, या आपा को डारी दे, दया करे सब कोई। इसमें कबीर जी कह रहे हैं कि जग में वैरी, इस संसार में दुश्मन कोई नहीं है, जो मन शीतल हो, जो अगर तुम्हारा मन शीतल है, सही है, अच्छे से आप सबसे बात करते हो, आपका मन पवित्र है, किसी के बारे में कोई बुरा नहीं सोचता, तो आपका जग में संसार में कोई भी दुश्मन नहीं हो सकता। या आपा को डारी दे, आपा यहाँ पे घमंड को कहा गया, अहंकार को कहा गया है, जिसमें मनुष्य अपने आप को श्रेष्ठ समझता है, अपने आप को सबसे बड़ा समझता है। अगर इसको डारी दे मतलब त्याग दे, अगर अपने अहम को, अपने घमंड को मनुष्य त्याग देता है, दया करे सब कोई, तो उस पर सब दया करते हैं, उसके साथ सब मिलकर रहते हैं और उसका कोई भी दुश्मन नहीं होता है, सब प्रेम भाव से उसके साथ रहते हैं। तो मनुष्य के लिए सबसे बड़ी बाधा उसका खुद का घमंड होता है, उसका अहंकार होता है। तो अगर मनुष्य सब अपने जो सबसे बड़े दुश्मन अहंकार, घमंड को छोड़ देता है तो सब उसके मित्र बन जाते हैं, सब उसका साथ देने वाले बन जाते हैं। तो इसलिए घमंड कभी भी मनुष्य को नहीं करना चाहिए। तो ये जो हमारा कबीर की साखियाँ जो टॉपिक था वो कंप्लीट हो चुका है और इस सब दोहों से हमें शिक्षा मिलती है, तो इसलिए ये कबीर की साखियाँ कही जाती है।